वक्त बीत रहा है लेकिन पठान की कमाई और भी स्ट्रोंगर हो रही है होता ये है कि बीतते वक्त के साथ फिल्में बॉक्स ओफिस पर धेर हो जाती है लेकिन ये शाहरुक का जादू है ये पठान का जादू है ये फिल्म जब से थियेटर में लगी है तब से ही उतारे नहीं उतर रही फिल्म बैक टू बैक करिश्मा दिखा रही है और डे बाई डे ये कलेक्शन का आंकड़ा बढ़ता ही जा रहा है और अब 14 दिन के रिपोर्ट कार्ड के मुताबिक फिल्म ने दुनिया भर में 850 करोड का आंकड़ा पार कर लिया है और अब पठान सिर्फ 1500 करोड दूर है एक हजार करोड के कलब में अपने नाम की रजिस्ट्री करवाने के लिए दरसल मिडिया रिपोर्ट के अकॉर्डिंग पठान ने दूसरे मंडे को सारी लेंगुजिस में करीब 15 करोड 7 लाख रुपे में शांदार कमाई करने के बाद फिल्म के हिंदी बेल्ट ने कल यानी टीज़े को 7.5 से 8 करोड रुपे का कलेक्शन किया है इसमें पठान का टोमेस्टिक कलेक्शन करी 446 करोड रुपे हो गया है ऐसे में पठान का भारत में सबसे ज़ादा कमाई करने वाली हिंदी फिल्म बनने का सफर भले ही मुश्किल नजर आ रहा हो लेकिन नाममकिन बिल्कुल नहीं है क्योंकि पठान के पास अभी पूरा वीक बाकी है यानि कि 5 दिन का वक्त बाकी है जिसमें की कयास लगाय जा रहे हैं कि फिल्म अपने थर्ज़े वीकेंड में भी जोरदार कमाई करेगी और जल्दी ही बाहुबली टू दा कंक्रूजन का रेकॉर्ड भी ब्रेक कर देगी क्योंकि बाहुबली पार्ट ने इंडिया में 510 करोड 99 लांक रुपे का टोटल करेक्शन के साथ रेकॉर्ड बनाया था और तो और इस बात की जानकारी खुद YRF ने एक पोस्ट शेयर करके दिया था YRF ने दुनिया भर के टिकेट काउंटरों पर फिल्म की सक्सेस का जशन मनाया और ट्विटर पर लिखा शांदार धंग से याद किया जाने वाला एक एक्शन सीन पठान हर जगर दिलों पर राज करते हैं इस लिहास से कयास लगाय जा रहे हैं कि फिल्म की ग्रोथ ऐसी ही आगे बढ़ती रही तो फिल्म जल्द ही एक हजार करोड के कलब में शामिल हो जाएगी क्योंकि देश और दुनिया में पठान की धूम अभी भी बरकरार है कुछ लोग बीजी शेडियो से थोड़ा टाइम चुरा कर पठान को देखने जा रहे हैं अब देखने वाली बात होगी कि पठान कितने दिनों में ये हिस्ट्री करियेट करती है और एक हजार करोड अपने नाम करती है इसके साथ ही देखने वाली बात ये भी होगी कि आने वाले विकेंड में पठान को देखने के लिए कितने जादा दडशक थीएटर में पहुँचते हैं खेर आप बताइए आपने अब तक पठान देख ली है या फिर नहीं